हेलो बच्चों, welcome to Infinity Academy. आज हम पढ़ने वाले हैं class 5 Maharashtra State Board chapter 2 lecture number 4। तो प्रीवियस लेक्चर में हमने कुछ बेसिक कंसेप्ट्स और Problem Set 3 सॉल्व किया था, जैसे कि सिक्स डिजिट नंबर्स कैसे फॉर्म करते हैं, उन्हें कैसे रीड किया जाता है, कैसे वर्ड फॉर्म में लिखते हैं। तो जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखा होगा, यहाँ पे आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने लिंक दी हुई है, आप पहले वो वीडियो चेक कीजिए। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं Problem Set 4। ओके, तो Problem Set 4 में हमें फर्स्ट क्वेश्चन दिया है, read the numbers and write them in words. तो यहाँ पे ये जो नंबर्स हमें दिए हुए हैं, तो आप देखिए हर एक नंबर 7 डिजिट है। ओके, तो हमने 6 डिजिट नंबर्स के बारे में तो पढ़ा है, लेकिन 7 डिजिट नंबर्स को कैसे लिखते हैं या फिर उन्हें कैसे रीड किया जाता है, वर्ड्स फॉर्म में कैसे लिखते हैं, ये अब हमें पहले पढ़ना होगा। Then we will start with first question. Okay, तो 7 डिजिट नंबर्स तो हमने ऑलरेडी पढ़ा है कि 6 डिजिट नंबर्स हम कैसे फॉर्म करते हैं, like units place, tens place, hundreds place, thousands place, ten thousands place and lakhs. Okay, तो कोई भी 6 डिजिट नंबर फॉर्म करने के लिए हमने ये मेथड ऑलरेडी पढ़ी हुई है। सपोज यहाँ पे अगर मैं कोई नंबर लेता हूँ 6 7 8 9 4 एंड 6। ओके, तो ये 6 डिजिट नंबर हम रीड करते हैं 6,49,876। तो बिगेस्ट 6 डिजिट नंबर क्या होता है, हमने पढ़ा है biggest 6 digit number is 9,99,999। तो ये हो गया बिगेस्ट 6 डिजिट नंबर। अब इसमें अगर हम 1 ऐड करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, 9 plus 1 10, 0 1 carry, 1 plus 9 10, 0 1 carry 10। Okay, यहाँ पे अगेन 10 1 कैरी 10 1 कैरी और लास्ट में यहाँ पे आएगा 10। ओके, तो अब ये जो नंबर है ये आप देखिए 1 2 3 4 5 6 एंड 7, तो ये हो गया 7 डिजिट नंबर। तो अब इसे हम कैसे रीड करेंगे? ओके, तो यही नंबर मैं यहाँ पे लिखता हूँ। ओके, तो सिमिलरली जैसे हमने 6 डिजिट नंबर को रीड करने के लिए मेथड यूज की थी, यहाँ पे भी हम इसे units place, tens place, hundreds place, thousands place, ten thousands place lakh. Okay, तो ये अप टू six digit number हो गया। यहाँ पे अब ये हमें एक एक्स्ट्रा डिजिट मिल रहा है तो इसे हम लिखेंगे टेन लैक्स। ओके, तो Seven digit number में हमें ये जो एक एक्स्ट्रा प्लेस मिल रहा है उसे हम डिनोट करेंगे टेन लैख से, और इसे अब हम रीड करेंगे टेन लाख। तो ये हो गया smallest seven digit number. Okay, similarly biggest seven digit number क्या होगा, तो nine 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 seven times nine हम यहाँ पे लिखेंगे, तो ये नंबर हो जाएगा। अभी जैसे हमने टेन थाउजेंड प्लेस और थाउजेंड प्लेस को साथ में रीड करना सीखा था, वैसे ही यहाँ पे हम ten lakhs place and lakhs place इन्हें साथ में रीड करेंगे, ten thousand place and thousands place को साथ में रीड करेंगे। तो ये नंबर देखिए आप, टेन लैक्स एंड लैक्स, तो इसे अगर हम साथ में रीड करते हैं तो ये हो जाएगा ninety nine lakhs. Then ten thousand place and thousand place, तो ये हो गया नाइन्टी नाइन, इसे हम रीड करेंगे नाइन्टी नाइन थाउजेंड एंड लास्ट में नाइन हंड्रेड and ninety nine. Okay, तो ये नंबर हो गया ninety nine lakhs ninety nine thousand nine hundred and ninety nine. Okay, तो ये है biggest seven digit number. Okay, तो यहाँ पे ये जो टेन लैक्स हमने पढ़ा, तो वेस्टर्न कंट्रीज में टेन लैक्स को मिलियन भी कहा जाता है। Okay, one million means ten lakhs. जैसे आपने सुना होगा कि यूट्यूब के जो फेमस यूट्यूबर्स होते हैं उनके सब्सक्राइबर्स होते हैं five million, ten million, that million means ten lakhs. Okay, तो वन मिलियन मीन्स टेन लैक्स, ये भी आपको याद रखना है। ओके, तो यहाँ पे जैसा मैंने आपको रीड करने के लिए ten lakhs place and lakhs place को साथ में रीड करेंगे कहा, तो ये जो डिजिट्स है उनके बाद यहाँ पे हम एक कॉमा देते हैं। Then ten thousand place and thousand place को हम साथ में रीड करते हैं, तो यहाँ पे अनदर एक कॉमा देंगे। तो जब भी हम नंबर लिखते हैं, सिक्स डिजिट हो या फिर Seven डिजिट्स हो, तो जैसा हम उसे रीड करते हैं वैसे ही यहाँ पे हमें ग्रुपिंग करनी होती है। ओके, तो ये वेल मैनर्ड में दिखता है कि that is ninety nine lakhs ninety nine thousand nine hundred and ninety nine. Okay, तो ऐसे ही हमें Problem Set 4 का फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करना है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं Problem Set 4। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन में दिया है हमें read the numbers and write them in words. तो सबसे फर्स्ट यहाँ पे हमें दिया है two five seven nine eight nine nine. Okay, तो ये Seven digit number है और इसे अब वर्ड फॉर्म में कैसे लिखेंगे, तो अभी अभी हमने जो स्टडी किया, तो सबसे पहले हम यहाँ पे units place, tens place, hundreds place, thousands place, ten thousands place, lakhs और यहाँ पे टेन लैक्स। ओके, तो इसे अब हम रीड करेंगे 25 लैक्स। ओके, 10 लैक्स और लैक्स का जो नंबर है उसे हम साथ में रीड करेंगे। Ten thousand place and thousand place पे जो डिजिट्स है उन्हें हम साथ में रीड करेंगे तो ये हो जाएगा 79,000 एंड लास्ट में 899। तो ये नंबर हो गया 25 लैक्स 79,899। और इसे ही हम वर्ड फॉर्म में लिखेंगे 25 lakhs 79,899। Okay, now next number हमें दिया है सेकेंड 3070506। ओके, तो इस 7 डिजिट को रीड करने के लिए अब हम 10 लैक्स प्लेस और लैक्स प्लेस इनको साथ में रीड करेंगे तो ये हो जाएंगे 30 lakhs. Okay, then ten thousand place and thousand place को हम साथ में रीड करेंगे तो ये हो जाएंगे 70,000। ओके, एंड लास्ट में 506। ओके, तो इस नंबर को वर्ड फॉर्म में हम ऐसे लिखेंगे 30 lakhs 70,506। Okay, then next number हमें दिया है थर्ड 457 1 5 0 एंड 4। ओके, तो इसे अब हम रीड करने के लिए 10 lakhs place and lakhs place को एक साथ रीड करेंगे तो ये हो जाएंगे 45 lakhs. Okay, then ten thousand place and thousand place तो इसे हम रीड करेंगे 71,000 एंड दिस इज 504। तो इस नंबर को हम वर्ड फॉर्म में लिखेंगे 45 lakhs 71,504। Okay, now next fourth number, fourth हमें दिया है 2 1 0 9 9 0 0। ओके, तो इसे अब हम रीड करेंगे, ये दोनों नंबर को एक साथ हम रीड करेंगे, that is 21 lakhs, then ten thousand place and thousand place, तो यहाँ पे हमें दिया है 0 9, तो ये हो गया ओनली 9,000। ओके, एंड लास्ट 900, tens place and units place पे 0 है तो ये हो गया 900। ठीक है, तो ये नंबर हम रीड करेंगे 21 लैक्स 9,900 और इसे ही वर्ड फॉर्म में हम लिखेंगे 21 lakhs 9,900। Okay, now next number is four three zero seven eight five four. Okay, तो इसे अब रीड करेंगे forty three, ten lakhs and lakhs place का नंबर टुगेदर हम रीड करेंगे forty three lakhs. Now ten thousand place and thousand place पे यहाँ पे जीरो सेवन है तो ये हो गया सेवन थाउजेंड एंड लास्ट में एट हंड्रेड फिफ्टी फोर। ओके, तो ये नंबर हम वर्ड फॉर्म में ऐसे लिखेंगे forty three lakhs seven thousand eight hundred and fifty four. Okay, then next sixth number which is five zero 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 and zero. Okay, तो यहाँ पे आप देखिए लैख से लेकर आगे के जो भी प्लेसेस है दे आर जीरोस। यहाँ पे एक ही ऐसा नंबर है five which is at ten lakhs place. Okay, तो इसे हम रीड करेंगे fifty lakhs. Okay, ten lakhs and lakhs place पे जो होगा उसे हम एक साथ रीड करते हैं तो ये हो जाएंगे फिफ्टी लैक्स। ओके, आगे टेन थाउजेंड, थाउजेंड, हंड्रेड पे कोई भी डिजिट नहीं है तो ये नंबर हो गया फिफ्टी लैख और इसे ही हम वर्ड फॉर्म में लिखेंगे fifty lakhs. Okay, now next seventh number which is six zero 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 one zero. Okay, तो यहाँ पे इस नंबर को हम, हम रीड करेंगे। Now ten lakhs and lakhs place पे है सिक्सटी, तो ये हो जाएंगे सिक्सटी लैक्स। यहाँ पे ten thousand place and thousand place पे जीरो है तो उसे हम जीरो ही कंसिडर करेंगे। Now hundreds place is also zero, यहाँ पे लास्ट में हमें दिया हुआ है टेन। ओके, तो इसे हम रीड करेंगे सिक्सटी लैक्स एंड टेन। ओके, और इसी को हम वर्ड फॉर्म में ऐसा लिखेंगे sixty lakhs and ten. Okay, now next eighth number which is seven zero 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 one zero zero. Okay, तो इसे अब हम रीड करने के लिए यहाँ पे ten lakhs and lakhs place पे है seventy, that is seventy lakhs. Ten thousand and thousand place तो जीरो है एंड लास्ट में है हंड्रेड, तो इसे हम रीड करेंगे सेवेंटी लैक्स एंड हंड्रेड और इसी को हम वर्ड फॉर्म में कैसे लिखेंगे तो seventy lakhs and hundred. Okay, then next is ninth number which is eight zero zero one zero zero zero. Okay, तो अब इसे रीड करने के लिए यहाँ पे ten lakhs and lakhs place पे है eighty, that is eighty lakhs. Now Ten thousand place and thousand place पे zero one, that is only one, तो इसे हम रीड करेंगे वन थाउजेंड और लास्ट में तो ऑल जीरोज है। ओके, तो इसे हम रीड करेंगे एटी लैक्स वन थाउजेंड। ओके, और इसी नंबर को हम वर्ड फॉर्म में लिखेंगे eighty lakhs and one thousand. Now next tenth number nine zero one zero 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 zero. Okay, तो यहाँ पे हम इसे रीड करेंगे। नाउ दिस इज नाइन्टी, तो ये हो गए नाइन्टी लैक्स, यहाँ पे ये हो गए टेन थाउजेंड एंड लास्ट में ऑल जीरोज है तो ये होगा ओनली टेन थाउजेंड। ओके, तो इस नंबर को अब हम रीड करेंगे नाइन्टी लैक्स टेन थाउजेंड। ओके, और इसी को वर्ड फॉर्म में लिखेंगे ninety lakhs and ten thousand. Okay, then next eleventh number nine one zero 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 zero. Okay, तो इसे अब हम रीड करेंगे। This is ninety one lakhs. Okay, ten thousand and thousand place पे जीरो है और आगे भी ऑल जीरोज है। ओके, तो यहाँ पे सिर्फ टेन लैक्स एंड लैक्स प्लेस पे नॉन जीरो नंबर है, तो इसे हम रीड करेंगे नाइन्टी वन लैक्स और इसी को वर्ड फॉर्म में हम लिखेंगे नाइन्टी वन लैक्स। ओके, तो अब तक मैंने आपको टोटल इलेवन सेवन डिजिट नंबर्स को कैसे रीड करेंगे, कैसे उन्हें वर्ड फॉर्म में लिखेंगे ये बताया। नाउ ट्वेल्थ नंबर आप खुद से ट्राई कीजिए और कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर सेंड कीजिए। Okay, now let's start with second question. तो सेकेंड क्वेश्चन में हमें दिया है given below are the deposits made in women's cooperative credit societies of some districts, read those figures. मतलब यहाँ पे हमें ब-, दिया गया है कि deposits made in women's cooperative credit society. तो ये women's cooperative credit society means जैसे आपने घर में कभी सुना होगा महिला बचत गट होता है या फिर पतपेढ़ीज होती है, बैंक्स होती है जिसमें हर महीने हम कुछ डिपॉजिट करते हैं। तो वैसे ही यहाँ पे वुमेन्स कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटी में अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट्स में कितनी अमाउंट डिपॉजिटेड है वो हमें दिया हुआ है और रीड दोज फिगर्स मीन्स वो अमाउंट हमें वर्ड फॉर्म में यहाँ पे लिखनी है। ओके, तो सबसे पहले हमें दिया है पुणे। तो पुणे में यहाँ पे ये जो फिगर हमें दी हुई है उसे हमें वर्ड फॉर्म में लिखना है। ओके, तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं पुणे से। तो पुणे में हमें यहाँ पे दिए हैं rupees nine four two nine four zero eight. Okay, तो जैसा हमने फर्स्ट क्वेश्चन में रीड करना सीखा Seven digit number को, अकॉर्डिंग टू दैट ये नंबर क्या हो जाएगा ninety four lakh twenty nine thousand four hundred and eight. Okay, तो इसे हम वर्ड फॉर्म में लिखेंगे rupees ninety four lakhs twenty nine thousand four hundred and eight. Okay, now next हमें दिया है नासिक। तो नासिक में हमें दिया है rupees six one zero seven one eight seven. Okay, तो यहाँ पे आप देखिए हमने ग्रुपिंग भी पढ़ा था, ये होते हैं ten lakh and lakhs place, तो ये हो जाएगा sixty one lakhs seven thousand one hundred and eighty seven. तो इसे हम वर्ड फॉर्म में लिखेंगे rupees sixty one lakh seven thousand one hundred and eighty seven. Okay, now next Nagpur. तो नागपुर में हमें दिए हैं rupees four six five three five seven zero. Okay, तो इसे अब हम रीड करेंगे, this is forty six lakhs fifty three thousand five hundred and seventy और इसी को हम वर्ड फॉर्म में लिखेंगे rupees forty six lakhs fifty three thousand five hundred and seventy. Okay, now next is Ahmednagar. Now Ahmednagar में हमें दिए हैं rupees four five four three one five nine. Okay, तो इसे हम रीड करेंगे forty five lakhs forty three thousand one hundred and fifty nine और वर्ड फॉर्म में इसे हम लिखेंगे rupees forty five lakhs forty three thousand one hundred and fifty nine. Now next Aurangabad. तो यहाँ पे हमें दिए हैं rupees three seven zero one two eight two. तो इसे हम रीड करेंगे thirty seven lakhs one thousand two hundred and eighty two और इसी को वर्ड फॉर्म में हम लिखेंगे rupees thirty seven lakhs one thousand two hundred and eighty two. तो यहाँ पे जो वर्ड फॉर्म में लिखना है वो आप वीडियो पॉज करके लिख सकते हो। Okay, now next is Yavatmal.
यवतमाल में हमें दी हुई है डिपॉजिट रुपीज two seven seven two three four eight. Okay, तो इसे हम रीड करेंगे। Now this is 10 lakhs and lakhs place, तो ये हो जाएंगे 27 lakhs. This is 10,000 and thousands place, तो ये हो जाएंगे 72,348। ओके, तो इसी को हम वर्ड फॉर्म में लिखेंगे रुपीज 27 lakhs 72,348। Now last हमें दिया हुआ है सिंधुदुर्ग। सिंधुदुर्ग में डिपॉजिट है रुपीज 5849651। तो ये हो गए 58 lakhs 49,651। तो इसी को हम वर्ड फॉर्म में लिखेंगे रुपीज 58 lakhs 49,651। ओके, तो यहाँ पे हमने कंप्लीट कर लिया है क्वेश्चन नंबर 2 और इसी के साथ हमारा Problem Set 4 भी कंप्लीट होता है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। ऐसे ही और वीडियोस के लिए और आपके स्टैंडर्ड के अदर सब्जेक्ट्स के वीडियोस के लिए भी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.